हेलो दोस्तों, स्वागत है आपकी shweta ki kitchen for you में। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक और आपके लिए नमकीन का आइटम लेके, हाँ, जिसको मैं आज बना रही हूँ। ये अभी सब में जो बन रहे हैं आइटम वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। ये सब मेरे होली के लिए बना रही हूँ। होली का फेस्टिवल आ गया है तो उसके लिए मैं थोड़ा-थोड़ा बना रही हूँ। ये मेरे देखिए अच्छे से करारे से और आटे से बने हुए हेल्दी स्नैक हैं, जो आपको बच्चे भी खाएँगे तो नुकसान नहीं करेंगे और ये ख़राब भी नहीं होते हैं। काफ़ी टाइम तक आप इसको रख सकते हैं। आपको भी होली में काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। आप मेरे चैनल को विजिट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे देखिए मैं इसकी recipe बताती हूँ आपको। ये मैंने तीन से साढ़े तीन कटोरी आटा लिया हुआ है और इसमें हम तो ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है मोहन के लिए, सिर्फ मैंने दो चम्मच तेल डाला है। आप चाहें तो और थोड़ा सा डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अभी सिर्फ दो चम्मच डाला है। और इसको मैं अच्छे से मिला रही हूँ। मिलाने के बाद इसमें नमक भी बहुत कम पड़ता है, बहुत थोड़ा सा नमक डलेगा, क्योंकि इसमें बिना नमक के ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। अचार के साथ आप खा सकते हो इनको, लेकिन इसमें अगर आप डालना चाहें नमक तो स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मैं इसको सिर्फ एक अब मैं इसके आटे को पानी डाल के थोड़ा थोड़ा गूंद रही हूँ। आप भी इसका सॉफ्ट डो या टाइट, मतलब आ, बेलने में ना ज़्यादा गीला होना चाहिए ना टाइट होना चाहिए, नॉर्मल गूँथेंगे जिससे कि वो अच्छे से बेलते हुए बने। क्योंकि ये आटा है थोड़ा चिपकता है, मैदा होता है तो वो आराम से बेल जाता है। जैसे हम इसमें मैं ऑयल लगा के दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दूँगी ढक के, जिससे आटा सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं इसकी छोटी-छोटी लोई से पापड़ी बनाऊँगी। अभी इसको मैं अच्छे से ऑयल लगा देती हूँ और लगा लगाने के बाद इसको ढक के रख देते हैं, जिससे कि ये आराम से रेस्ट ले लेगा आटा, क्योंकि आटे को भी थोड़ा सा छोड़ना पड़ता है कि वो अपना फूल जाता है तो फिर अच्छे से इसको बनाते हुए बनता है। इसको मैंने ढक के अभी और रख दिया है। अभी देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं इस आटे का पापड़ी बनाने बना रही हूँ। अब इसको देखिए कितना मुलायम और अच्छा सा हो गया है। अब इसकी मैं छोटी-छोटी लोइयाँ ले लूँगी और थोड़ा सा ऑयल लगा लो या फिर सूखा आटा लगा लो। मैंने पहले इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाया है, उसके बाद मैं इसको सूखे आटे से ही सारी बेलूँगी। पहले इसको मुलायम करने के लिए, लोई बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया था और इसकी फिर मैं छोटी-छोटी सी गोलियाँ बना लूँगी, जिससे कि आराम से फिर बेलते हुए बने। अभी देखिए मेरी लोई तैयार हो गई है। अब मैं इसको थोड़ा सा सूखा आटा लेके इसकी छोटी-छोटी सी पापड़ी बनाऊंगी। एकदम इसको पतला बेलना है, मोटा रखोगे तो ये फूल जाएगी पूड़ी की तरह। तो इसको मुझे ना एकदम करारा सा बनाना है।
ये थोड़ा सा करारा सा रहता है तभी खाने में अच्छी लगती है। अगर मुलायम होगी तो फिर वो पूड़ी की तरह लगेगी तो स्वाद नहीं आएगा। इसलिए इसको ना आप जितना कोशिश करके पतला ही बेलिए। मैं जो भी हमारी ये है तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि वो सही से पतली पतली मिल जाए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा आटा है तो चिपकता है, इसलिए थोड़ा सा सूखा आटा लगाते रहिएगा साथ में, जिससे कि आपको आराम से बेलते हुए बने। देखिए मैं इसको भी देखिए सारी हाँ, पापड़ी धीरे धीरे बेल रही हूँ। आपको मैं ये दिखा देती हूँ कि ऐसे आप पतला सा बेलिए छोटी छोटी लोई लेके। बाकी मैं इसी तरह से सारी ये पापड़ी तैयार कर लूँगी, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ किस तरह से हम सेकेंगे। देखिए ये मैंने चार से पाँच अभी तैयार कर ली हैं, ये काफ़ी अभी हो गई और इनको मैं थोड़ी देर ना हवा में डाल दूँगी सुखाने के लिए, क्योंकि इनको अगर गीला गीला सेकेंगे तो उतनी अच्छी क्रिस्पी कड़क बनाने के लिए ना इनको हमें थोड़ी देर के लिए हवा में डालना पड़ता है। आप इसको थोड़ी देर के लिए हवा दे डाल के पंखा चला दीजिए। देखिए ये मेरी सारी बन गई है और इसको मैंने हवा लगाने के लिए छोड़ रखा है। ज़्यादा देर नहीं, पंखा चल रहा है तो शायद दस पंद्रह मिनट में ही हो जाती हैं। अगर आप तुरंत मतलब काफ़ी देर बाद सेकना चाह रहे हैं, पंद्रह बीस मिनट बाद या आधे घंटे के बाद, तो बिना फ़ैन के भी आप इनको डाल सकते हो। उसके बाद वो रेडी हो जाएंगी। अब देखिए एक कढ़ाई में मैं ऑयल डाल रही हूँ और उसके बाद मैं इसको आँच को ना थोड़ा फुल, मतलब तेल ऐसा गर्म हो जाए कि वो तुरंत निकलते हुए आ जाए। अगर थोड़ा सा कम गर्म रहेगा तो वो पापड़ी अच्छे से सिक के नहीं आएंगी। इसके लिए मैं थोड़ा सा इसको ऑयल गर्म होने दे रही हूँ। जैसे गर्म होगा हो गया है तो मैं इसमें अभी ये आपकी डाल रही हूँ। आप इसमें एक एक करके भी सेक सकते हैं। अभी जैसे गर्म है तो मैं चार से पाँच एक साथ डाल रही हूँ और इसको दोनों तरफ से उलट पलट करके अच्छे से सेक लेती हूँ। इसमें भी थोड़ा सा गुलाबी रंग आ जाएगा तो ये आपकी सिक गई है और ये जल्दी भी सिक जाती हैं क्योंकि पतली हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आ, आपकी बस दो से तीन मिनट, दो मिनट ही काफ़ी है, उतनी देर में ये अच्छे से रेडी हो जाती हैं। देखिए इसमें गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं इन सबको बस निकाल लेती हूँ। एक बार अलट पलट करके मैं इन सबको एक साथ निकाल लेती हूँ। अभी ये रेडी हो गई हैं। इसी तरह से मैं सारी सेक लूँगी धीरे धीरे करके और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से करारी सी बन के आई हैं। इनको खाने में भी, चाय के साथ खाने में या फिर आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो, कोई नुकसान करने वाली चीज़ नहीं है क्योंकि ये गेहूं के आटे की बनी हुई है। इसको आप बच्चों को भी दे सकते हैं या आप जो भी गेस्ट वगैरह आते हैं तो उनको भी सर्व कर सकते हैं। देखिए मेरी ये दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। ये देखो मैंने सारी सेक के रख दी हैं। ये मेरी कितनी अच्छे से सिक के आई हैं और दो तीन कटोरी आटे में मेरी इतनी सारी बन गई हैं। देखिए कितनी करारी है और खाने में भी बहुत मज़ेदार होती है।
ऐसे आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो। मैं आगे और भी आपको नए नए आइटम लाती रहूँगी। ये मैं देसी स्टाइल से ही बनाती हूँ, कोई फैंसी नहीं है। जो मेरे घर पे बनता है मैं उसी को आपको दिखा रही हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को आगे बढ़ाइएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको फिर से एक और नई recipe लेके आती हूँ और जल्दी मिलते हैं। Bye bye.